नमस्कार दोस्तों, आज है 10 अगस्त और दोस्तों आज हम सबसे पहले गोल्ड का एनालिसिस करने के लिए आज की न्यूज़ देख लेते हैं। आज मार्केट में चार इंपॉर्टेंट न्यूज़ हैं जो कि यूएसडी के रिगार्डिंग है, यानी कि चारों न्यूज़ यूएसडी के लिए हैं। तो यहाँ पर पूरा का पूरा प्रभाव इनका गोल्ड पर पड़ने वाला है। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं शाम को छः बजे ये न्यूज़ आएंगी जिसमें कोर सीपीआई का डेटा है ईयरली और मंथली, और उसके बाद यहाँ पर इनिशियल जॉबलेस क्लेम है। तो दोस्तों आइए सबसे पहले हम देख लेते हैं कि यहाँ पर गोल्ड का चार्ट किस प्रकार से मूवमेंट कर रहा है और आने वाले गोल्ड के लेवल क्या हो सकते हैं। यहाँ पर ये देखिए मैंने आपके सामने फोर आवर का चार्ट लगाया हुआ है और यहाँ पर मैंने आप लोगों को क्लियरली बताया था कि अगर ये वाला लेवल यहाँ से वॉल्यूम के साथ ब्रेक होता है तो यहाँ पर आपको सेलिंग करनी है। तो यहाँ पर ये देखिए कितनी बड़ी कैंडल, हैवी कैंडल के साथ वॉल्यूम के साथ मार्केट ब्रेक किया और यहाँ पर जो हमारे लेवल थे वो भी हिट हुए। तो अभी मार्केट यहाँ पर जो ट्रेडिंग कर रहा है 1915 की रेंज में ट्रेड कर रहा है। तो अभी देखिए हम देख लेते हैं कि आने वाले ट्रेडिंग लेवल क्या हो सकते हैं। दोस्तों देखिए यहाँ पर जैसा कि मैंने फोर आवर का चार्ट टाइम फ्रेम लगाया हुआ है और आपको सिर्फ लॉन्ग टाइम फ्रेम में देखना होता है एनालिसिस करके, आपको ट्रेड शॉर्ट टाइम फ्रेम में ही करना होता है। तो यहाँ पर ये देखिए मार्केट अभी डाउन ट्रेंड में है, स्ट्रांगली डाउन ट्रेंड में हम इसको बोल सकते हैं, क्योंकि आप यहाँ पर देख सकते हैं lower low, lower high, lower low, lower high, इस प्रकार से मार्केट चल रहा है। यहाँ पर अल्टीमेटली एक लोअर लो बना है, ये लोअर लो के बाद यहाँ पर एक लोअर हाई भी बन सकता है दोस्तों। तो यानी कि दोस्तों यहाँ पर अभी मार्केट अपने सपोर्ट पर भी है और अभी लोअर लो भी बनाया है। तो यहाँ पर मार्केट या तो लोअर हाई बनाकर इस प्रकार से नीचे भी जा सकता है, अदरवाइज इसके अलावा एक चीज़ और भी हो सकती है, मार्केट यहाँ पर रेंज बनाकर इस प्रकार से और मार्केट यहाँ से ऊपर भी जा सकता है। लेकिन ये सिर्फ और सिर्फ डिपेंड करेगा न्यूज़ पर। आज की मार्केट में न्यूज़ किस प्रकार से आ सकती है, कौन कौन सी इंपॉर्टेंट न्यूज़ है वो मैंने आपको बता दी है। तो देखिए सबसे पहले हमने वेट करना है अभी न्यूज़ का। जैसे कि आप यहाँ पर देख सकते हैं शाम को छः बजे न्यूज़ है। तो अभी मार्केट में जो गोल्ड की डायरेक्शन रह सकती है वो कुछ इस प्रकार रह सकती है। देखिए दोस्तों जिस दिन गोल्ड में न्यूज़ रहती है इंपॉर्टेंट तो उस दिन दिन भर तो गोल्ड ऐसे रेंज में ट्रेड करता है, कुछ फेक आउट्स भी दिखाता है, लेकिन अल्टीमेटली यहाँ पर आपको न्यूज़ आने के बाद क्लियर डायरेक्शन का पता लगेगा। अगर ये डेटा यहाँ पर पॉजिटिव आ जाता है तो ये डेटा पॉजिटिव आने की वजह से यूएसडी में स्ट्रेंथ बनेगी और यूएसडी में अगर स्ट्रेंथ बनेगी तो यहाँ पर गोल्ड को गिरना होगा, यहाँ पर गोल्ड इस प्रकार से गिर जाएगा। लेकिन इसके अपोजिट अगर ये डेटा नेगेटिव आ जाता है तो इसका सीधा सा असर गोल्ड पर पड़ने वाला है, यानी कि यहाँ पर गोल्ड रेंज में ट्रेड करेगा तो रेंज में ट्रेड करने के बाद यहाँ से गोल्ड ऊपर भी जा सकता है। तो आइए हम यहाँ पर कुछ अपने लेवल्स देख लेते हैं। मैंने आपको यहाँ पर एक ये डायरेक्शन बता दी है कि मार्केट में डायरेक्शन किस प्रकार से रह सकती है, या तो गोल्ड यहाँ से ऊपर जाएगा या फिर नीचे जाएगा, और ये पूरा पूरा डिपेंड करेगा न्यूज़ पर।
तो देखिए दोस्तों, अगर यहाँ पर मार्केट नीचे की तरफ जाता है तो नीचे की तरफ जाने पर यहाँ पर आप देखेंगे सबसे पहले जो गोल्ड का लेवल रहने वाला है यहाँ पर पहला ये वाला रहने वाला है, यानी कि 1902 का। तो 1902 से अगर मार्केट और भी नीचे जाता है तो आप यहाँ पर इस वाले लेवल को देख सकते हैं। यहाँ पर आप देखेंगे 1872 से 1882, ये जो 10 पॉइंट की रेंज है, गोल्ड यहाँ तक भी जा सकता है। इससे ज़्यादा नीचे अभी जाने के चांसेस नहीं है, लेकिन अगर नीचे जाता है तो आपके नीचे के लेवल यहाँ पर 1836 के आसपास के भी हो सकते हैं। लेकिन इसके अपोजिट अगर गोल्ड यहाँ से ऊपर की तरफ जाता है, यहाँ पर रेंज बनाने के बाद अगर गोल्ड ऊपर की तरफ जाएगा तो दोस्तों आपका सबसे पहला जो लेवल रहने वाला है वो अल्टीमेटली यही रहने वाला है यहाँ पर 1945 के आसपास का। इसके बाद जो आपका नेक्स्ट लेवल रहने वाला है वो यहाँ पर रहने वाला है 1970 के आसपास का। तो यानी कि अभी दोस्तों आपको जस्ट वेट करना है कि यहाँ पर रेंज किस प्रकार से और कौन सी डायरेक्शन में ब्रेक करती है। तो अगर यहाँ पर इस प्रकार से गोल्ड ऊपर जाएगा तो पहला लेवल आपका ये रहने वाला है, then उसके बाद दूसरा लेवल आपका ये रहने वाला है। तो अभी भी मैं आपको बता रहा हूँ ये पूरा का पूरा डिपेंड करेगा न्यूज़ पर। तो आज आपको इम्पोर्टेंट न्यूज़ को फॉलो करना है, उसको देखना है और जैसे ही न्यूज़ आएगी तो उसके बाद आप अपने ऑर्डर्स एग्जीक्यूट कर सकते हैं और मार्केट में इस मूव का फ़ायदा उठा सकते हैं। तो दोस्तों आज का ये क्विक अपडेट यही था। बाकी हम मिलते हैं आपसे किसी दूसरी वीडियो में, तब तक के लिए टेक केयर, बाय बाय, धन्यवाद।